बेस्ट अपॉर्चुनिटी मुझे लगती है फ्रेशर के लिए, एक्सपीरियंस के लिए, चाहे वो अच्छी अच्छी मल्टीनेशनल कंपनी में, उन सभी को मैं अपने चैनल पर डिस्कस करता हूं। हर एक स्टूडेंट के लिए वो फायदेमंद रहती है जो फ्रेशर है, एक्सपीरियंस है, जो इंडस्ट्री में है ना, प्राइवेट सेक्टर में जाना चाहते हैं।
जी हाँ।
फ्रेशर फार्मा स्टूडेंट के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी TCS यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विस में अगर आप फ्रेशर हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरी डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. आप उस चैनल पे हैं जहां आपको pharma regarding news update, vacancy update, video lecture, study regarding video सब कुछ अवेलेबल होता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy और हमारी वेबसाइट www.pharmaaffinity.com। जैसा कि आप सभी स्टूडेंट बोलते हैं सर, सरकारी नौकरी यानी कि गवर्नमेंट जॉब के साथ साथ फार्मा सेक्टर में इतने कौन-कौन सी प्राइवेट सेक्टर में अपॉर्चुनिटी है उसके बारे में भी डिस्कस करें। तो बिल्कुल डेफिनेटली जैसा कि आप सभी जानते हैं, बेस्ट अपॉर्चुनिटी मुझे लगती है फ्रेशर के लिए, एक्सपीरियंस के लिए, चाहे वो अच्छी अच्छी मल्टीनेशनल कंपनी में, उन सभी को मैं अपने चैनल पर डिस्कस करता हूं। हर एक स्टूडेंट के लिए वो फायदेमंद रहती है जो फ्रेशर है, एक्सपीरियंस है, जो इंडस्ट्री में है ना, प्राइवेट सेक्टर में जाना चाहते हैं। इसी सिलसिले में आज हम बात करने वाले हैं सर TCS है ना, देश की जानी मानी कंपनी टाटा कंसल्टेंसी सर्विस में Pharmacy Fresher कैंडिडेट के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। क्या कुछ नोटिफिकेशन है फ्रेशर के लिए, कंप्लीट बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए लेके चलूंगा हमारी वेबसाइट pharmaaffinity। पहला ही पहला नोटिफिकेशन आप देख पा रहे हैं, fresher jobs for opening for pharma candidate at TCS Sigma Hiring 2024, है ना। तो यहां पे मैं आपको कंप्लीट पहले बताना चाहूंगा। देखिए ये जो TCS Sigma Hiring है वो हर साल होती है। साल 2023 में भी इसके कंप्लीट नोटिफिकेशन के बारे में मैंने बात की थी। फ्रेशर के लिए बहुत ही अच्छा अवसर रहने वाला है। जैसे ही आप यहां पे क्लिक करेंगे, जिसकी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, डायरेक्टली आपको ये पेज खुल जाएगा। यहां पे आप इसके बारे में कंप्लीटली बात कर सकते हैं, कंप्लीटली डिटेल में चेक कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी, एग्जामिनेशन पैटर्न, वो सारा सब कुछ आप यहां पे देख सकते हैं। और लास्ट में अप्लाई ऑनलाइन की क्लिक जो है लिंक यहां पे मैंने दे दी है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे सीधा जो वैकेंसी फार्मेसी के रिगार्डिंग है वो पेज जो है वो आपके सामने खुला हुआ नजर आएगा, क्योंकि इसमें फर्दर जो है आप जाएंगे, फिर इंडिया सेलेक्ट करना है, फिर करियर सेलेक्ट करना है, इस हिसाब से फर्दर देखेंगे तो यहां पे आप देख पा रहे हैं TCS Sigma hiring registration now open for pharma 2024 graduate and post graduate, यानी कि B pharma and M pharma candidate के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी फ्रेशर के लिए। इंपॉर्टेंट डेट की मैं बात करूं तो यहां पे आप देख पा रहे हैं, देखिए ये सारा सब कुछ ऑफिशियल वेबसाइट पे है। रजिस्ट्रेशन आपका जो है 18 अक्टूबर को एंड होने वाला है, यानी कि लास्ट डेट इसकी 18 अक्टूबर रहने वाली है। और इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बताऊंगा, पिछले साल को देखते हुए इस चीज का ध्यान रखना, 18 अक्टूबर को इसकी लास्ट डेट है। टेस्ट डेट कब है आपकी? 18 और 19 नवंबर को इसकी एग्जाम होने वाली। जी हाँ, ये एग्जामिनेशन से होगा, ऐसे ही नहीं होगा, इसलिए ध्यान रखिएगा एग्जामिनेशन जस्ट एक महीने बाद है।
अबाउट TCS Sigma Hiring के बारे में लिखा हुआ है 2024 ईयर में पासिंग जो ग्रेजुएट स्टूडेंट है, जो पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट है उनके लिए स्पेशली किनके लिए है ये, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं फार्मेसी ग्रेजुएट के लिए है ना। अरे देखिए TCS Sigma opening for GATE for batch 2024 pharmacy graduate student है ना, फार्मेसी ग्रेजुएट स्टूडेंट और पोस्ट ग्रेजुएट के लिए बेस्ट करियर अपॉर्चुनिटी यहाँ पे लेके आए हैं। ठीक है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए फ्रेशर जो है वो टैलेंटेड किस हिसाब से 2024 रजिस्ट्रेशन जो है वो आपका स्टार्ट हो चुका है, बिफोर आपको 18 अक्टूबर से पहले पहले बनना है। ये सारी चीजें आपको लिखी हुई है। और नेक्स्ट यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है इसको भी मैं कंप्लीट बात करूंगा। उसके लिए यहाँ पे एक देखिए वीडियो की लिंक भी दे रखी है, इसको भी आप प्ले कर सकते हैं, अच्छे से देख सकते हैं। वही चीज लिखी हुई है जो मैं आपको अभी समझाने वाला हूँ, कैसे कुछ आपको जो है रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पे आप देखिए हेल्प, हेल्प डेस्क दे रखी है, अगर कोई कंफ्यूजन है आप यहाँ से इसको कंप्लीटली डिटेल में जान सकते हैं। टेस्ट एलिजिबिलिटी देखिए यहाँ पे full time graduate, B pharma, M pharma यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट और ग्रेजुएट दोनों ही फ्रेशर कैंडिडेट जो है 2024 year of passing candidate now में अप्लाई, अप्लाई कर सकते हैं आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है। किसी के कुछ गैप है वो नोटिफिकेशन भी यहाँ पे क्लियरली मेंशन है। स्टडी मतलब किस हिसाब से वर्किंग रहेगी वो भी यहाँ पे मेंशन है। सर एग्जामिनेशन होगा तो टेस्ट का पैटर्न क्या रहेगा, देख पा रहे देखिए टेस्ट पैटर्न में आपका बहुत ही सिंपल रहने वाला है कि भैया 80 नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं जिसको कि आपको 140 मिनट में अटेंड करना है ना। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं 80 क्वेश्चन को आपको 140 मिनट में अटेंड करना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बहुत ही अच्छा लेवल का एग्जामिनेशन होता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चन एंड आंसर है, कौन-कौन से अप्लाई कर सकते हैं, TCS Sigma Hiring है क्या, है ना, यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है इसके अंदर, इसके बारे में कंप्लीटली बात यहाँ पे रख रखी है, इसको भी आप पढ़ लेना, कोई भी कंफ्यूजन है सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि लगभग जो आपके मन में सवाल आते हैं वो सारे सवालों के जवाब आपको फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में मिल जाएंगे। अब बात आती है सर अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे आपको रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है। चलिए जी, जैसे ही आप यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट स्टेप आपके सामने ये खुला हुआ नजर आएगा। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको ध्यान देना है, दो ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखेंगे, IT और बीपीएस। आपको यहाँ पे बिजनेस प्रोसेस सर्विस यानी कि बीपीएस वाला जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट करके आगे आपको आईडी, लॉगिन आईडी बनानी है। इस हिसाब से आपको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। ठीक है जी, समझ में आ गई बात, सिंपल सी बात है सर। यहाँ पे सबसे पहले रजिस्टर नाउ पे क्लिक करके बीपीएस जो है वो आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद में फर्दर है ना, फर्दर आपको एक ईमेल एड्रेस से लॉगिन करना है, पासवर्ड बनाना है। उसके बाद जैसा जैसा आपके आधार कार्ड में लिखा हुआ है वैसी वैसी आपको एंट्री लगा देनी है। इस हिसाब से आपको अप्लाई कर देना है। ठीक है जी, एक महीने बाद यानी कि लास्ट डेट क्या कुछ रहने वाली है, जी हाँ सर 18 अक्टूबर जो है इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। और इस लास्ट डेट को लेकर मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा। आपने देखा होगा कि अगर आपके भी सिटी शहर मोहल्ले में TCS का एग्जामिनेशन सेंटर है, T S, TCS IONS centre है, ये एक्चुअली एग्जामिनेशन वहीं कंडक्ट होते हैं और यहाँ पे लिमिटेड सीट्स रहती है। तो इसका मतलब यह है कि आपको अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो आपको जल्द से जल्द अप्लाई करना है, क्योंकि एग्जामिनेशन सिटी लास्ट में काफी सारे स्टूडेंट भरते हैं तो एग्जामिनेशन सिटी आप वाली होम टाउन मिलना मुश्किल है, क्योंकि आप सभी जानते हैं सीटें जो है लिमिटेड होती है ना। तो जितना जल्दी आपको फॉर्म भरना है जिससे कि आपको वही होम टाउन मिले एग्जामिनेशन सेंटर के लिए, बस इतनी सी बात है, है ना। समय पे भरोगे तो आपको पॉसिबिलिटी है कि आपके होम टाउन मिले, अदरवाइज कहीं बाहर भी सेंटर आता है, है ना। ऐसा वैसे जरूरी नहीं है, बाहर वैसे भी आ सकता है, बट एक पॉसिबिलिटी को लेकर मैं बता रहा हूं, क्योंकि पिछले बार काफी सारे स्टूडेंट का ये मैसेज था कि सर यहाँ पे मेरा सेंटर दूर आया, मेरा सेंटर दूर आया। ठीक है जी, पहली बात सर एग्जामिनेशन जो है वो 18 और 19 नवंबर को होने वाले हैं और मुझे ऐसा लगता है, देखिए काफी सारे स्टूडेंट जो प्राइवेट सेक्टर में जाना इंटरेस्टेड रखते हैं, तो स्टार्टिंग में fresher candidate as a आप TCS जैसी कंपनी से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, इनिशियल स्टेट पे, तो आपके लिए बेस्ट अवसर है, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। एग्जामिनेशन दे के पास आउट होना है और उसके बाद में एक अच्छी नौकरी आपको मिल सकती है अगर प्राइवेट सेक्टर में आप जाना चाहते हैं तो, TCS Tata Consultancy Service। चलिए जी, कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। और हाँ, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलते हैं हमारे चैनल Amar Sayar Academy पे। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्रिप्शन जरूर करें, क्योंकि आप सभी जानते हैं आपका एक लाइक शेयर सब्सक्रिप्शन कहीं ना कहीं हमारे मोटिवेशन बढ़ा। हाल ही में काफ़ी सारी ईएसआईसी और काफ़ी सारी वैकेंसीज आ रखी है, उन सभी के वीडियो आपको इस वीडियो के एंड में इधर इधर मिल जाएंगे, आप लोग चेक कर सकते हैं। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Keep watching, stay tuned.